Hello friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज हम रसायन विज्ञान के यानी कि रासायनिक सूत्रों के बारे में बात करेंगे। इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो अगर आप इन थर्टी क्वेश्चन में से आप सारे क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तब तो फिर बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं पता है तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, इस टॉपिक से आपके एक दो नंबर जरूर एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहले क्वेश्चन के साथ। और दोस्तों अगर वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप लोग वीडियो को लाइक कर देते तो इससे हमें पता चल जाता है कि जो हमने मेहनत किया है आप लोगों के लिए वो मेरी सफल हो गई है। तो दोस्तों लाइक करने के साथ आप इस वीडियो को शेयर भी करिएगा अपने सभी छोटे बड़े भाई बहनों के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सी ए सी ओ थ्री, यानी कि संगमरमर का जो फ्रेंड्स रासायनिक सूत्र होता है वो होता है C A C O three. Next question देखते हैं friends question number two. Friends question number two है कि लाल दवा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा लाल दवा का रासायनिक सूत्र होता है के एम एन ओ फोर, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो को दोस्तों आप दो बार जरूर देख लेना क्योंकि वीडियो काफ़ी छोटी है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर तीन। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है कि ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C A O C L two. Friends bleaching powder का जो रासायनिक सूत्र होता है उसको क्या बोलते हैं, C A O C L two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फोर। फ्रेंड्स क्वेश्चन फोर है कि रसायनों का राजा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। आपसे क्वेश्चन है कि रसायनों का राजा किसे कहा जाता है। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और हम बात करें कि रसायनों का राजा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एच टू एस ओ फोर। इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number C H two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारी जल यानी कि हार्ड वाटर का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा भारी जल यानी कि भारी जल का रासायनिक सूत्र होता है डी टू ओ। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हुआ है तो यहाँ पे डी टू ओ पढ़िएगा, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि पारा यानी कि मरकरी का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा एच जी। फ्रेंड्स मरकरी या फिर पारा का जो रासायनिक सूत्र होता है वो चाहे होता है एच जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा seven. Friends question four seven है कि पोटेशियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पोटेशियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र होता है के एन ओ थ्री, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। ये जो है के एन ओ थ्री ये पोटेशियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर आठ है कि सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है।
तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र होता है Na2CO3, यानी कि option number C correct answer हो जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं friends, question number nine. Question number nine है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि NaOH। NaOH जो फ्रेंड्स है ये सोडियम हाइड्रोक्साइड का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा टेन कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो फ्रेंड्स काफी अच्छा क्वेश्चन है और राइट आंसर हो जाएगा यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो इसको बोलते हैं HCl। HCl जो फ्रेंड्स है इसी को बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और इसका रासायनिक सूत्र होता है HCl। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा ग्यारह। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि बेंजीन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C six H six. Benzene का जो फ्रेंड्स रासायनिक सूत्र होता है वो होता है सी सिक्स एच सिक्स। अगर आपसे यहीं पे क्वेश्चन पूछे कि मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी एच फोर। जो सी एच फोर होता है ये मीथेन का रासायनिक सूत्र होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर बारह की हाइपो का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा N A two S two O three. तो देखना friends option number A right answer हो जाएगा। इस वीडियो में जितने मैं क्वेश्चन करा रहा हूं आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्योंकि रासायनिक सूत्र है और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो एक एक क्वेश्चन को आप अपने माइंड में ये जो है फीड कर लेना, तभी आपके काफी आप एग्जाम में ये क्वेश्चन को सही कर पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा तेरह। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर तेरह कि नमक का अम्ल यानी कि नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, काफी सिंपल क्वेश्चन है, नमक का रासायनिक सूत्र होता है NaCl, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा चौदह। चलिए बताएंगे कि जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है। ये भी क्वेश्चन काफी बार इंपॉर्टेंट यानी कि एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि C A S O two और dot two H two O. तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा फ्रेंड्स बी, बी बता रहे हैं तो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा पंद्रह। फिटकरी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उपयुक्त दोनों। ये जो फ्रेंड्स फिटकरी का रासायनिक सूत्र होता है ये ऑप्शन ए और बी दोनों इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सोलह की धावन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होता है Na2CO3, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सत्रह है सिरके का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों सिरका को वैसे विनेगर भी बोलते हैं और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है?
तो बिल्कुल फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि C H three C double O H, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। और अगर हम बात करें सिरके, सिरके का पीएच मान कितना होता है, तो सिरके का जो फ्रेंड्स पीएच मान होता है उसका होता है 2.2, और इसको विनेगर भी बोलते हैं सिरके को, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 18 की साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो फ्रेंड्स साधारण नमक का भी रासायनिक सूत्र होता है NaCl, तो इसका भी ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर है उन्नीस की चूना का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चूने का रासायनिक सूत्र होता है CaO, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, CaO जो है ये चूने का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 20 है कि सिंदूर का रासायनिक सूत्र क्या होता है। ये भी क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पूछा गया है। तो सिंदूर का फ्रेंड्स रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे इस प्रश्न का 20 का, तो बिल्कुल option number A right answer हो जाएगा H G S. H G S जो फ्रेंड्स होता है ये सिंदूर का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 21 है कि कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो काफी सिंपल क्वेश्चन है और आप सभी को पता भी है कि कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र होता है COO, यानी कि CO, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 22 है कि जल गैस का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो फ्रेंड्स जल गैस का रासायनिक सूत्र होता है C O plus H two O, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 23 है कि हास्य गैस का रासायनिक सूत्र क्या है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन 23 का, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, यानी कि N two O. N two O जो फ्रेंड्स होता है ये हास्य गैस का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 24 की ओजोन, ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ओजोन, तो ओजोन का रासायनिक सूत्र होता है O3, तो ध्यान रखना option number B right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 24 यानी कि 25 पे कि गंधक यानी कि सल्फर का रासायनिक सूत्र क्या होता है। गंधक को ही बोलते हैं सल्फर, और सल्फर का रासायनिक सूत्र होता है एस एट, तो ध्यान रखना option number friends C right answer हो जाएगा एस एट जो है ये गंधक का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 26 है कि अम्लीय वर्षा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा S O two plus N two O, तो ये जो है अम्लीय वर्षा का रासायनिक सूत्र होता है S O two plus N O two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन 27 है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन काफी अच्छा है और राइट आंसर हो जाएगा N A O H. N A O H जो फ्रेंड्स है ये कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र होता है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 28। और दोस्तों अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आए अभी तक तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। तो चलिए बताएंगे खाने का सोडा यानी कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा N A S C O three. N A S C O three जो फ्रेंड्स है ये सो, यानी कि खाने का सोडा है, इसको हम बोलते हैं बेकिंग सोडा भी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 29, अमोनिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है।
तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा N H three N H three जो होता है फ्रेंड्स ये अमोनिया का रासायनिक सूत्र होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन थर्टी है कि सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र होता है N A C L. N A C L जो होता है फ्रेंड्स ये सोडियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र होता है। तो दोस्तों इस वीडियो का ये रहा लास्ट क्वेश्चन, जिसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है। ऑप्शन है कोलकाता, चेन्नई, मुंबई या फिर दिल्ली। इनमें से कौन सा आंसर सही होगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है, इस तरीके के टॉपिक आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और कमेंट करके आपको बताना कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।